नमस्कार दोस्तों, हिंदी मैराथन क्लास में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है, अभिनंदन है। मैं एन के आज आपके सामने फिर से एक नए वीडियो के साथ, नए टॉपिक के साथ। मित्रों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे विशेषण को लेकर, और ये हमारा चौथा टॉपिक है। इससे पहले हमारे तीन टॉपिक कंप्लीट हो चुके हैं। पहला वर्ण विचार, दूसरा आपका संज्ञा, तीसरा अपना सर्वनाम। और तीनों टॉपिकों से जितने एग्जाम इंपॉर्टेंट प्रश्न हो सकते हैं वो भी हमने प्रश्नोत्तरी क्लास के रूप में क्लियर कर लिए हैं। और हम पढ़ेंगे उतना ही जितना हो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट, यानी टू द पॉइंट चीज़ों पर हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम टॉपिक शुरू करने से पहले हमारे जहन में ये होना चाहिए कि इस टॉपिक से रिलेटेड कैसे प्रश्न आज तक पूछे गए हैं। तो बात करें विशेषण की, तो विशेषण में तीन तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। पहला, कोई आपको पर्टिकुलर शब्द दे दे और उस शब्द के बारे में ये पूछे कि विशेषण है या नहीं। दूसरा, विशेषण के प्रकार हैं, उनमें से एक प्रश्न आपसे पूछा जाता है। तीसरा, विशेषण की अवस्था को लेकर भी प्रश्न पूछा जाता है। अगर मैं बात करूं, कोई एक शब्द दे दूं आपको, गरीब शब्द, गरीब शब्द, इसमें गरीब शब्द है, प्रश्न ये आ जाए गरीब शब्द है, पहला ऑप्शन दे दे आपको संज्ञा, दूसरा आपको दे दे सर्वनाम, और तीसरा ऑप्शन आपको बना दे विशेषण, और चौथा ऑप्शन आपको दे दे क्रिया। तो आपका आंसर क्या होना चाहिए? तो मित्रों आपका आंसर होना चाहिए विशेषण। इसका मतलब ये हुआ कि कुछ शब्द पर्टिकुलर ऐसे होते हैं जो क्या होते हैं, विशेषण होते हैं, और कुछ शब्दों को विशेषण बनाया जाता है, जैसे संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया और अवयव। इनके अगर प्रत्यय लगाते हैं तो, तो भी आपका विशेषण बन जाता है। लेकिन बात यहाँ तक पूरी नहीं होती। मैं आपको एक वाक्य दे रहा हूँ, मोहन, मोहन चोर है, मोहन चोर है और चोर भाग रहा है। दो वाक्य हैं, चोर भाग रहा है। यहां पे देखिएगा चोर जो शब्द है, चोर जो है वो मोहन की विशेषता बता रहा है कि मोहन चोर है। यहां ये विशेषण है, लेकिन यहां चोर भाग रहा है, यानी ये चोर जो है वो संज्ञा के लिए प्रयुक्त हो रहा है, संज्ञा शब्द है। तो हम किसी पर्टिकुलर शब्द को भी नहीं रट सकते कि वो विशेषण होता है, इसलिए हमें वाक्य का सेंस भी देखना पड़ेगा, वाक्य का जो अर्थ है उसके आधार पर भी हम डिफाइन करेंगे। बात करें विशेषण के बारे में, कुछ बेसिक की बात करें तो ये एक विकारी शब्द है, और हर वीडियो में मैं आपको बताता हूँ विकारी और अविकारी के बारे में। जिनमें परिवर्तन होता है वो आपके विकारी, जिनमें परिवर्तन नहीं उत्पन्न होता वो आपके अविकारी। अविकारी को अव्यय शब्द भी बोलते हैं। अ का मतलब नहीं, व्यय का मतलब खर्च, जो खर्च नहीं होते, जिनमें परिवर्तन नहीं होता वह अव्यय शब्द। विकारी शब्द जो होते हैं उनमें परिवर्तन किस कारण हो सकता है? लिंग के कारण हो सकता है, वचन के कारण हो सकता है, काल के कारण, कारक के कारण हो सकता है। और ये संख्या में चार होते हैं। संज्ञा होता है, सर्वनाम होता है, विशेषण होता है, क्रिया होता है।
तो विशेषण क्या होते हैं? विशेषण का मतलब होता है विशेषता। विशेषता किसकी बताएं? संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले जो शब्द होते हैं उनको क्या बोलते हैं? विशेषण। तो इसकी मैं छोटी सी एक लाइन में इसकी परिभाषा की बात करूं, हालांकि यहां से प्रश्न नहीं पूछे जाते, कि वह विकारी शब्द, वह विकारी शब्द, यहां मैंने विकारी शब्द लिखा है क्योंकि विशेषण खुद क्या है? विकारी शब्द है। तो वह विकारी शब्द जो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता को बताता है वो आपका क्या हो जाता है? विकारी शब्द। अब साहब ये विशेषण है, अगर इसकी भी विशेषता को बता दिया जाए तो वो आपका क्या कहलाता है? प्रविशेषण कहलाता है। क्लियर है? आगे बात करें, अगर क्रिया की विशेषता बताता है तो उसको क्या बोलते हैं? तो उसको क्रिया विशेषण बोला जाता है। और आपको पता होगा क्रिया विशेषण तो अविकारी शब्द है, अविकारी शब्द अव्यय शब्द होते हैं, अव्यय शब्द भी बोल सकते हैं। इसका मतलब इसको हम नहीं पढ़ेंगे क्रिया विशेषण को, क्योंकि ये अव्यय शब्द है और अव्यय का मतलब अविकारी शब्द। इसका एक नया टॉपिक है reet के अंदर, reet के अंदर टॉपिक है अव्यय शब्द। जब हम अव्यय शब्द आपको पढ़ाएंगे, जब हम अव्यय आपको पढ़ाएंगे तब इसके बारे में आपको डिटेल से बताएंगे, डिटेल से बताएंगे कि क्रिया विशेषण क्या होता है, कितने प्रकार के होते हैं। अभी हम विकारी शब्दों पर बात कर रहे हैं, जितने विकारी शब्द हैं उन पर हम डिस्कस करेंगे। एक छोटा सा वाक्य है जिसके, जिसको बताकर मैं आपको और बेहतर तरीके से समझा सकता हूं। अधिक परिश्रमी लोग, अधिक परिश्रमी लड़के बहुत तेज बोलते हैं। अधिक परिश्रमी लड़के बहुत तेज बोलते हैं। बहुत ध्यान से सुनिएगा, आराम से सुनिएगा, बहुत ही शानदार चीज है। यहाँ लड़कों की क्या बताई जा रही है, लड़के की क्या बताई जा रही है विशेषता, कि कैसा है लड़का, परिश्रमी है, यानी लड़के की विशेषता बताई जा रही है। और जिसकी विशेषता बताने वाला जो शब्द होता है वो आपका विशेषण होता है, और जिसकी विशेषता बताई जाती है उसको विशेष्य बोला जाता है। ध्यान रखिएगा, जिसकी विशेषता बताई जाती है उसको विशेष्य बोला जाता है, और विशेषता बताने वाला जो शब्द होता है वो आपका विशेषण होता है। यहाँ लड़का जातिवाचक संज्ञा है, संज्ञा है, संज्ञा को हम विशेष्य भी बोल सकते हैं। अब देखिएगा, अगर परिश्रमी है, कैसा परिश्रमी है? अधिक परिश्रमी है। परिश्रमी कैसा है? अधिक परिश्रमी है। इसका मतलब यहाँ विशेषण की भी विशेषता बताई जा रही है और उसको हम क्या बोलते हैं? प्रविशेषण बोलते हैं। क्लियर है? यहाँ बोलना क्या है? क्रिया है। इसी प्रकार यहाँ बोलना क्या है? क्रिया है। और क्रिया कैसा बोलता है? तेज बोलता है। ये तेज क्या है? क्रिया की विशेषता बता रहा है कि कैसे बोलता है, तेज बोलता है, तो इसको बोलते हैं क्रिया विशेषण।
अब ये बहुत क्या है? बहुत क्रिया विशेषण की भी विशेषता बता रहा है, इसको भी क्रिया विशेषण बोलेंगे। ये एक नई चीज हो सकती है आप लोगों के लिए जो इंपॉर्टेंट है। विशेष्य की विशेषता बताने वाला विशेषण, विशेषण की विशेषता बताने वाला प्रविशेषण। इसी प्रकार से हम क्रिया विशेषण की क्रिया की विशेषता बताता है क्रिया विशेषण, और क्रिया विशेषण की अगर विशेषता बताता है तो उसको प्रक्रिया विशेषण नहीं बोलेंगे, उसको क्रिया विशेषण ही बोलेंगे। एक क्रिया विशेषण दूसरे क्रिया विशेषण की यहाँ विशेषता को बता रहा है। अगर मैं वाक्य के आधार पर विशेषण की बात करूं, दो वाक्य आपको दे रहा हूं जहां से एग्जाम में बहुत बार प्रश्न पूछा जाता है। प्रश्न ये पूछा जाता है कि उद्देश्यवाचक विशेषण इनमें से कौन सा, विधेयवाचक विशेषण इन दोनों में से कौन सा। जैसे दो वाक्य हैं, यह बगीचा सुंदर है, यह बगीचा सुंदर है। दूसरा है यह सुंदर बगीचा है। यहां एक बात तो तय है कि बगीचे की विशेषता बताई जा रही है और जिसकी विशेषता बताई जा रही है वो आपका विशेष्य होगा। सुंदर जो क्या है, विशेषता बताने वाला शब्द है, वो आपका क्या हो जाएगा, विशेषण हो जाएगा। ये तो क्लियर हो गया कि कौन सा विशेष्य है, कौन सा विशेषण है। यहाँ एक ध्यान देने वाली ये चीज है कि इस वाक्य में विशेष्य के बाद में विशेषण आ रहा है और इस वाक्य में विशेषण जो है वो विशेष्य से पहले आ रहा है। अगर विशेष्य से पहले अगर विशेषण आ जाए उसको उद्देश्यवाचक विशेषण बोला जाता है। विशेषण अगर विशेष्य से पहले आ जाए, जिसमें दूसरा जो वाक्य है इसमें पहले आ रहा है विशेषण, तो ये आपका क्या हो जाएगा, उद्देश्यवाचक। अगर विशेषण विशेष्य के बाद आए, यहां पहले वाले वाक्य में देखिएगा विशेषण जो है विशेष्य के बाद में आ रहा है, उसको हम क्या बोलेंगे, विधेयवाचक। विधेयवाचक यानी सारी जो लाइन है वो इस पर टिकी है। ये इंपॉर्टेंट चीज हो सकती है मित्रों एग्जाम के लिए। आपको जब भी इनमें से प्रश्न पूछा जाए तो आपको ये लाइन बना लेनी है और कंफ्यूज भी नहीं होना है। कैसे नहीं होना है कि विशेष्य तो आपको पता लगाना ही पड़ेगा, एक होता है साहब उद्देश्य और एक होता है विधेय। पहले तो आता है विशेषण तो उद्देश्य, बाद में विशेषण आता है तो आपका विधेय। उ उ ऐसे ही तो लिखा जाता है, उ तो पहले ही आता है ना, वह तो बाद में आता है, वह को वी लिखते हैं, तो जो बाद में आता है वो विधेयवाचक और पहले विशेषण आता है वो आपका उद्देश्यवाचक। क्लियर है? यहाँ से एक प्रश्न आपका पूछा जा सकता है। एक और छोटा सा प्रश्न है, हालांकि ये प्रश्न जो है विशेषण के प्रकार से है, इसलिए विशेषण के प्रकार पढ़ाएंगे तो और इसको बेहतर तरीके से समझाएंगे। भारतीय लोग बहुत काबिल होते हैं, भारतीय लोग बहुत काबिल होते हैं, कौन सा विशेषण है? परिणाम बोधक, सार्वनामिक विशेषण या गुणवाचक विशेषण या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ इसका जो सही उत्तर होगा वो आपका गुणवाचक विशेषण होगा। कई बार ये कंफ्यूज करता है कि विशेषण के प्रकार कितने होते हैं, प्रकार कितने होते हैं, चार होते हैं या पांच होते हैं।
अगर बोर्ड एग्जाम में प्रश्न बनाता है कि विशेषण के प्रकार कितने हैं, तो उसको भी सोचना पड़ेगा कि ऑप्शन में चार देने हैं या पाँच देने हैं, क्योंकि जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की किताब है वो पाँच मान रही है और जो कई ऑथेंटिक किताब हैं वो चार ही बताती हैं। हालाँकि मूलतः प्रमुखतः विशेषण के चार ही प्रकार माने गए हैं। अगर चार और पाँच दोनों ऑप्शन में आते हैं तो वहाँ पर आपको चार ही ऑप्शन करना है, भले ही बोर्ड कोई एग्जाम कोई सा भी आंसर माने, आपको वहाँ आपको नंबर मिलेंगे। क्लियर है? क्योंकि ये जो आप बताते हो ना व्यक्तिवाचक विशेषण, ये गुणवाचक विशेषण का ही एक भेद है, गुणवाचक विशेषण में ही आता है। कई लोग भिन्नतावाचक विशेषण भी बताते हैं। तो आपको मुख्यतः एग्जाम में प्रश्न पूछा जाए कितने भेद होते हैं विशेषण के, तो चार ही मानने हैं। क्लियर है? एक यहाँ पे देखिएगा, ये आर आपकी जो रीट थी 2018 में ये प्रश्न पूछा गया था, विद्वान लोग सभी जगह पूजे जाते हैं, विद्वान लोग सभी जगह पूजे जाते हैं, उद्देश्यवाचक या विधेयवाचक। तो यहाँ लोग की विशेषता बताई जा रही है कि कौन से लोग, विद्वान लोग। तो जिसकी विशेषता बताई जाए, जिसकी विशेषता बताई जाए वो तो क्या होगा, विशेष्य होगा, और विशेष्य से पहले विशेषण आ रहा है, इसका मतलब ये क्या है, उद्देश्यवाचक विशेषण का एग्जाम्पल है। दूसरा है, मुझे नया मकान खरीदना है, ये नया मकान, पुराना मकान, नई बस्ती, पुरानी बस्ती, लाल पुराना किला, नया किला, कालवाचक विशेषण। बात करेंगे इनकी। जो मकान की विशेषता बता रहा है कि नया मकान है, इसका मतलब ये विशेषण है नया, और ये विशेष्य से पहले आ रहा है, तो बिल्कुल आपका कौन सा हो जाएगा, उद्देश्यवाचक विशेषण हो जाएगा। अब बात करते हैं विशेषण के प्रमुखतः भेद। देखिएगा, जब भी एग्जाम हो, एग्जाम के लिए हम शॉर्ट नोट्स बनाते हैं, बिल्कुल बनाते हैं, इसलिए बनाते हैं कि एग्जाम के टाइम समय नहीं मिलता, इतने सारे सब्जेक्ट हो जाते हैं, इसलिए हम शॉर्ट इसलिए बनाते हैं कि उसको देखते ही हमारे दिमाग में, जहन में आ जाता है कि हाँ ये ये चीज़ें होती हैं। अब मैंने आपको विशेषण के प्रमुखतः भेद चार बताए हैं और चारों को मैंने एक ही स्लाइड में आपको दिखा दिया है कि एग्जाम के टाइम हम इस प्रकार से रिविज कर सकते हैं। आपके पास अभी समय काफ़ी है, पढ़ा है, पढ़िए डिटेल से, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एग्जाम में टू द पॉइंट चीज़ को पढ़ना हो तो इस प्रकार से आपको बनाना है। इसके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, pdf में टेलीग्राम ऐप पे डाल दूंगा पूरे नोट्स की। ये जो है ना गुणवाचक विशेषण पहला प्रकार है, दूसरा है संख्यावाचक विशेषण, तीसरा परिमाणवाचक। ध्यान रखना यहाँ पे परिणाम नहीं है, ऑप्शन में डाल दे कि निम्न में से कौन सा विशेषण का भेद नहीं है, वहाँ परिणाम डाल दे, तो हम जल्दबाजी में परिमाण देख लेते हैं, परिणाम देख लेते हैं, परिमाण को नहीं देखते। परिणाम तो होता है आपका रिजल्ट, रिजल्ट को शो करता है। ये परिमाण है, माप तोल। मुझे पाँच बीघा जमीन चाहिए, मुझे पाँच किलोमीटर दौड़ना है, मुझे कुछ धन चाहिए, ये परिमाण है, मेजर कर सकते हैं, माप सकते हैं, तोल सकते हैं, गिन नहीं सकते, वो आपके परिमाणवाचक होते हैं। और एक होता है आपका सार्वनामिक विशेषण।
सार्वनामिक विशेषण। नब्बे पचानवे प्रतिशत जो हैं वो आपके संज्ञा के जो विशेषता बताते हैं वही शब्द होते हैं। पाँच सात परसेंट आपके सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द होते हैं। यह है लड़का, यह है लड़का, ये सार्वनामिक विशेषण का एग्जाम्पल है। यह लड़का पर्टिकुलर उस लड़के की विशेषता बता रहा है जो स्पेशल उस लड़के को इंगित कर रहा है। यहाँ देखिएगा यह सर्वनाम है, यह सर्वनाम है, लेकिन ये संज्ञा है। संज्ञा से पहले यदि जिसकी ओर हम संकेत कर रहे हैं वो यदि सर्व उस सर्वनाम के तुरंत बाद लिखा हो तो वहां यह है जो है उसको सर्वनाम नहीं मानेंगे, उसको सार्वनामिक विशेषण मानेंगे, क्योंकि ये अशुद्ध माना जाता है कि संज्ञा और सर्वनाम दोनों एक साथ नहीं आ सकते, वाक्य अशुद्ध ही माने जाते। इसलिए ये जो यह है इसको सर्वनाम न मान के क्या माना जाता है, सार्वनामिक या सांकेतिक विशेषण माना जाता है। बात करें गुणवाचक विशेषण की, तो जो भी गुण आपको नजर आएंगे, जो भी किसी की जो मोस्ट विशेषता होगी, अब वो गुण ये ऐसा नहीं है कि भला आदमी, कैसा आदमी, भला आदमी, उसका एक गुण है, बुरा आदमी, घटिया आदमी, ईमानदार आदमी, ये किस प्रकार के भी हो सकते हैं। दोष बोधक भी, दोष बोधक वो भी आपका गुणवाचक में आएगा। भले ही दोष है, भले ही झूठ बोलता है वो उसका दोष है, गुण है, अवगुण है उसको। कड़वा फल, फल की प्रकृति मीठी होती है वैसे, कड़वा फल दोष है लेकिन है वो गुणवाचक, गुणवाचक नहीं। और इनका, इनका पता कैसे लगाएं, इतने सारे याद थोड़ी करें, नहीं करने। किसी भी प्रश्न में अगर पूछा जाए कि गुणवाचक कौन, गुणवाचक का पता कैसे लगाएं, तो आपको सीधा सा आपको वहां ये आंसर करना है, कैसा, कैसा लगा के आपको आंसर करना है। भला आदमी, कैसा आदमी, भली लड़की, तो वहां पे कैसी लड़की, और बहुत सारे बच्चे हैं भले लड़के, तो कैसे करके आप आंसर निकाल सकते हैं। आपका जो भी उत्तर आता है वो इनमें से हो जाएगा, ठीक है, वो आपका क्या होगा, गुणवाचक होगा। कई बार प्रश्न इनमें अलग-अलग जो होते हैं उनमें भी पूछ लेता है कि दक्षिणी पश्चिमी मानसून, दक्षिणी पश्चिमी मानसून किस प्रकार का विशेषण है, और आपको चार ऑप्शन दे दे, आकार बोधक, स्थान बोधक, दिशा बोधक, दशा। तो वहां पर आपको ध्यान रखना है, जब दिशा की बात आती है, उत्तरी दिशा, पूर्वी दिशा, ये दिशा बोधक विशेषण होते हैं, दिशा बोधक। कोमल शरीर प्रश्न में आ जाए, कोमल शरीर, तो ये स्पर्श बोधक होते हैं। बताऊंगा मैं आपको, एक स्लाइड दे दूंगा, वहां पे आपको देख लेना। मोस्टली आपको जो भी हैं स्थान बोधक वो ही मिलते हैं। वैसे आप इनको रट नहीं सकते, आपको आराम से, आप अगर थोड़ा बहुत भी दिमाग लगाते हैं तो बिल्कुल आराम से कर लेते हैं। भारतीय नारी, भारतीय नारी पर्टिकुलर जो है स्थान विशेष को गोल रोटी, रोटी का कैसा आकार? गोल, आकार बोधक, आकार की बात होती है। समतल मेज, मेज कैसी? समतल। दोष बोधक, कड़वा फल, बुरे विचार, विचार अच्छे होते हैं लेकिन बुरा बुरा विचार दोष है, लेकिन है वो गुण। अगर पर्टिकुलर गुणवाचक में ये नहीं आते हैं तब तो आपको गुणवाचक ही मानना है। और इन चारों में से आपको कोई किसी का पूछे, फटी साड़ी, फटी साड़ी दशा है, बिखरी हुई बाल दशा है, कच्चा मकान ये दशा है, नया मकान काल बोधक समय की बात है, पुरानी सड़क समय बोधक को दर्शा रही है। ये आपके गुणवाचक होते हैं। दूसरा है आपका संख्यावाचक, जिनको हम काउंट कर सकें। मेरे खेत में पचास गाय हैं, काउंट कर सकते हैं पचास गाय, गिनती कर सकें वो तो क्या संख्यावाचक, और जिनकी गिनती नहीं कर सकते वो आपके परिमाणवाचक। तो गिनती नहीं कर सकते हो तो उनका क्या करेंगे, माप कर सकते हैं, तोल कर सकते हैं। क्लियर है? संख्यावाचक का अगर पता लगाना हो किसी वाक्य में तो आपको कितना से प्रश्न करना होगा, कितनी से कर सकते हैं, बहुवचन में है तो कितने से प्रश्न कर सकते हैं। और ये भी आपके दिमाग में आ गया कि संख्या तो साहब निश्चित भी होती है और अनिश्चित भी होती है। मुझे दस रुपये चाहिए, मुझे कुछ रुपये चाहिए, दोनों में फर्क है ना। फर्क इतना सा है कि एक में निश्चित है कि दस रुपये चाहिए और दूसरे में निश्चित नहीं है कि मुझे कितने रुपए चाहिए। इसी प्रकार से संख्यावाचक जो विशेषण है उसके भी दो भेद कर दिए जाते हैं, एक निश्चितवाचक और दूसरा अनिश्चितवाचक। अब इनकी मैं डेफिनेशन लिखूं, क्या मतलब है निश्चित का, तो आप छोटा बच्चा दस छठी सातवीं का भी बचा, बता देता है कि वो निश्चित है, मुझे पचास रुपये चाहिए, मुझे सौ रुपये चाहिए, ये निश्चित है। अनिश्चित का भी आपको पता लग जाएगा आराम से। अनिश्चयवाचक हम पढ़ के आए हैं, सर्वनाम अनिश्चितता, वो इसी में क्लियर है। अब ये सब संख्यावाचक होते हैं, इसमें भी कई प्रकार की संख्याएं होती हैं, जैसे गणनावाचक संख्या का एग्जाम्पल आपसे पूछ सकता है, गणना कर सकते हैं, जैसे एक दो तीन हो सकता है ना ऐसे। लेकिन ऐसे हो आवर्ती वाचक में कौन से आ जाएंगे आपके, दोहरा, तिहरा, चौगुना, इस प्रकार से ये आवर्ती बोधक होती है। दोहरा शतक लगाया सचिन, बार आवर्ती का मतलब बार बार, पहले सौ फिर दो, दोबारा सौ, गुणा के रूप में जो भी आती है वो आपके आवर्ती बोधक। क्रमवाचक में पहला दूसरा, आगे से तीसरा, क्रम सही करो, क्रम संख्या लिखती है ना आप, क्रम संख्या एक दो तीन चार पाँच, इस प्रकार से पहला दूसरा तीसरा, पंक्ति से आठवां, इस प्रकार से ये कर्मवाचक। इनमें से कोई प्रश्न पूछ लिया जाए, पूछ सकता है कैसे भी। समुदायवाचक की बात करते हैं तो समुदाय के रूप में, समूह के रूप में, तुम दोनों, तुम चारों, इस प्रकार से आपके समुदायवाचक होते हैं। हालाँकि मेरे हिसाब से यहाँ से प्रश्न जो अच्छे बालक होंगे उनका प्रश्न गलत नहीं होगा, क्योंकि ये बेसिक है एक प्रकार से। इनको रटेंगे कि आवर्ती बोधक दूर आती रहा होता है सर नहीं पता लग रहा है गुना में जो आ, गुना में आ रहा है बिल्कुल। अगला बात करें, अनिश्चित हो ही गया आपका। इसके बाद है परिमाणवाचक, तो इसका मैंने बता दिया है। इसी प्रकार से परिमाणवाचक में भी तो हम दो प्रकार कर सकते हैं। एक तो निश्चित परिमाणवाचक, पाँच मीटर कपड़ा देना निश्चित है कि पाँच मीटर ही देना है, कपड़ा को तो हम गिन नहीं सकते, तो परिमाणवाचक हो गया। अब परिमाणवाचक में कौन सा है, निश्चित है कि अनिश्चित है? तो बिल्कुल पाँच मीटर चाहिए, मुझे पाँच किलोमीटर दौड़ लगानी है, निश्चित है पाँच किलोमीटर। अनिश्चित में थोड़ा पानी देना, पानी को गिन तो नहीं सकते, वो परिमाणवाचक हो जाएगा, लेकिन थोड़ा पानी देना, कितना पानी देना, थोड़ा, अनिश्चित है। मुझे कुछ धन चाहिए, मुझे कुछ बीघा जमीन चाहिए, तो इस प्रकार के जो होते हैं वो आपके अनिश्चित वाचक। चौथा मैंने आपको बताया सार्वनामिक विशेषण। वैसे देखें तो सार्वनामिक विशेषण में भी दो तरह के होते हैं, एक मुख्य, एक जो मूल रूप से विशेषण होते हैं वो, और दूसरा होता है आपका जो यौगिक रूप में होते हैं। जैसे यह आदमी चोर है, यह आदमी चोर है, जिसकी ओर संकेत कर रहे होते हैं वो अगर उस सर्वनाम के आगे लिखा है, जस्ट तुरंत लिखा है, जैसे आदमी संज्ञा है और ये विशेष सर्वनाम है, इसके तुरंत बाद लिखा है, वहां पर हम ये जो यह है इसको हम सर्वनाम नहीं मानेंगे, सार्वनामिक विशेषण मानेंगे, क्योंकि ये वाक्य अशुद्धि माना जाता है, विकार माना जाता है, संज्ञा और सर्वनाम एक साथ नहीं आते, इसलिए इसको यह को सर्वनाम नहीं मान के क्या मानते हैं, सार्वनामिक या सांकेतिक विशेषण माना जाता है। यह वह इस प्रकार के जो होते हैं, कोई लड़का बाहर खड़ा, ये यौगिक के रूप में है, कोई लड़का, ऐसा लड़का नहीं देखा, ये सार्वनामिक विशेषण के। तो ये मैंने प्रकार बताए हैं आपको विशेषण के प्रमुखतः भेद। यहाँ से प्रश्न निश्चित तौर पे एक प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। कल इस टॉपिक के बारे में जितने प्रश्न बनेंगे वो चार बजे करेंगे। अब मैं आपको ले चलता हूँ कुछ इंपॉर्टेंट स्लाइड पर, जहाँ पर आपको देख लेना है, यहाँ पे नोट्स बना लेने हैं। जैसे भी गुणवाचक विशेषण की हमने बात की थी, जिस विशेषण में किसी संज्ञा सर्वनाम के गुण दोष रंग आकार का बोध हो वो गुणवाचक होते हैं। और इसमें मोस्ट मोस्ट आप देख सकते हैं, गुणबोधक में अच्छा, भला, बुरा, सच्चा, झूठा, सीधा, सरल। रंगबोधक में लाल, पीला, काला, नीला, हरा, बैंगनी, निश्चित आराम से कर सकते हैं।
कर सकते हैं ना। काली गाय किस प्रकार का विशेषण, कैसी गाय, काली गाय, रंग बोधक है, आराम से आप पता लगा सकते हैं। काल बोधक में नया पुराना, मौसमी, प्राचीन, नवीन। दशा बोधक में मोटा पतला, युवा, वृद्ध, दुर्बल, स्वस्थ। आकार बोधक में चोर, सॉरी गोल, चकोर, लंबा, चौड़ा, नुकीला, इस प्रकार से आपकी। और संख्यावाचक में मैंने आपको बताया था ये गणनावाचक एक दो तीन चार बारह पंद्रह। क्रमवाचक में पहला, दसवां, तीसवां, चौथा। आवृत्तिवाचक में गुना के रूप में तिगुना, चौगुना, सौगुना। समुदाय के बाद चारों, आठों, पांचों, इस प्रकार से ये। कुछ जो विद्वान हैं वो ये मानते हैं कि व्यक्तिवाचक विशेषण अलग होता है। हालांकि अलग तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखना पड़ेगा। पर्टिकुलर व्यक्तिवाचक विशेषण की बात होती है और पर्टिकुलर वहाँ पे व्यक्तिवाचक ऑप्शन में होता है। जैसे प्रश्न आ जाए कि जोधपुरी जूती किस प्रकार का विशेषण है, चार ऑप्शन दे दे और वहाँ व्यक्तिवाचक विशेषण भी दे दे, तब तो आपको व्यक्तिवाचक विशेषण ही करते हैं। बिल्कुल व्यक्तिवाचक विशेषण, व्यक्ति विशेष के जो विशेषता बताते हैं वो आपके व्यक्तिवाचक विशेषण। बीकानेरी जूतियाँ, बनारसी साड़ी, साड़ी कौन सी, बनारसी। व्यक्तिवाचक संज्ञा हम पढ़ के आए हैं, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए मेरे हिसाब से, ज़्यादा हम डिस्कस नहीं करेंगे, जो टू द पॉइंट चीज़ है वो भी। भिन्नतावाचक की बात करें, कुछ भिन्नतावाचक जो विशेषण है उसको भी अलग बताते हैं, जैसे अनेक, प्रत्येक, हर एक। अनेक छात्रों ने प्रतियोगिता में भाग लिया, अनेक छात्रों ने प्रतियोगिता में भाग लिया। यहाँ पर छात्र है, छात्र है, गिन तो सकते हैं, इसका मतलब संख्यावाचक तो होगा, और कौन सी संख्यावाचक होगा, अनिश्चित संख्यावाचक का एग्जाम्पल होगा। लेकिन भिन्नतावाचक अगर ऑप्शन में मिल जाए तो आपको पहले प्राथमिकता भिन्न भिन्नतावाचक विशेषण को ही देनी। अब डिस्कस करते हैं विशेषण की अवस्था। यहां से एक प्रश्न आपके पूछा जाता है। विशेषण की प्रमुखतः तीन विशेष अवस्थाएं होती हैं। आपने इंग्लिश में पढ़ा होगा पॉजिटिव, कंपेरेटिव, सुपरलेटिव। ये मूलावस्था से तात्पर्य क्या है, इनकी एक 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 लाइन में मैं परिभाषा लिखूं कोई मतलब नहीं है, छोटा बच्चा भी जानता है कि ऐसा विशेषण जो किसी पर्टिकुलर एक वस्तु की विशेषता को बताता है, एक समूह की विशेषता को बताता है। मूल रूप में जो लिखा जाता है, जैसे मोहन एक अच्छा लड़का है, मोहन एक अच्छा लड़का है, यमुना पवित्र नदी है, राहुल पटु बालक है। इसमें पटु शब्द मिल सकता है आपको, ये इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान में होना चाहिए, कई बार ये याद नहीं रहता। तो कहने का आशय ये है कि मूल रूप में जो शब्द, मूल रूप में जो विशेषण है, किसी एक की या समूह की विशेषता को प्रकट करता है, वो आपका मूलावस्था होता है, कहाँ रटने की आवश्यकता है। दूसरा उत्तरावस्था, कंपेरेटिव डिग्री, डिग्री सुना होगा आपने, कंपेयर करना, तुलना करना, तुलना करना, बिल्कुल। इसमें से वर्ड मिल सकता है क्योंकि राम मोहन से अच्छा है, यहां से आ रहा है कारक, से, से कारक मिल सकता है। राम मोहन से अच्छा है, जब दो वस्तुओं की जब तुलना की जाती है ना, वहां पर आपका उत्तरावस्था होता है। बिल्कुल आपको एग्जाम में क्या मिल सकता है, तर मिल सकता है। किसी प्रश्न में, किसी शब्द में आपको तर लिखा है, मैं आपको नीचे दिखाऊंगा कौन कौन से होते हैं मोस्टली। तर मिल सकता है, से अच्छा मिल सकता है, वहां पर आपको सीधा पहुंच जाना है उत्तरावस्था में, ठीक है। तो इसको ध्यान रखिएगा, तर जो पढ़ते हैं वो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। जैसे यमुना, सरस्वती यमुना से पवित्र है, श्याम पटुतर है, ये पटु अकेला आए तो अब तो मूलावस्था होगी साहब, लेकिन तर लगा दिया, तर प्रत्यय लगा दिया तो आपका क्या कौन सा हो जाएगा, उत्तरावस्था। सुपरलेटिव डिग्री यानी उत्तमावस्था, इसमें तो क्या होगा साहब जी, इसमें तो किसी दो या दो से अधिक वस्तुओं की तुलना किसी एक को श्रेष्ठ बताना, सबसे सर्वश्रेष्ठ कौन सा है, ये कोई जरूरी नहीं है कि श्रेष्ठ ही बताना, हीन बताना, सबसे हीन, सबसे छोटा बताना, ये कोई जरूरी नहीं। तो ये है आपका सबसे अच्छा इसमें मिल सकता है, सबसे मिलेगा, अच्छा की कोई ज़रूरी नहीं है, सबसे बुरा भी मिल सकता है, हीन भी बता सकता है, सबसे शब्द मिल सकता है। इसके अलावा पटुतम मिल सकता है, ध्यान रखिएगा ये तीन शब्द हो गए हैं आपके। पटु है तब तो मूलावस्था, पटुतर है तो उत्तरावस्था, और पटुतम है तो उत्तमावस्था। तरीन भी मिल सकता है, जैसे बेह, बेह का मतलब अच्छा होता है, बेहतर का मतलब से अच्छा होता है, और बेहतर का मतलब होता है सबसे अच्छा। बेहतर, बेहतरीन का मतलब सबसे अच्छा होता है, बेहतरीन, सचिन बेहतरीन खिलाड़ी है, तो यहाँ तरीन भी मिल सकता है साहब, तरीन वाक्य के अंत में तरीन। इष्ट प्रत्यय भी मिल सकता है, इष्ट, इष्ट के बारे में यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। डेफिनेशन इनमें से आपको कोई नहीं पूछेगा, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो आपको नीचे बताऊंगा मैं, वो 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 पूछी जाती हैं। गंगा पवित्रम नदी है, तम प्रत्यय लगा है, बिल्कुल। नरेश पटुतम है, यहाँ पे तम है। कुछ यहाँ पे मैंने ये जो आपकी मोस्ट किताब है उसके देखिएगा, लघु, लघुतर, लघुतम, कोमल, कोमलतर, कोमलतम, अधिक, अधिकतर, अधिकतम, उच्च, उच्चतर, उच्चतम, सुंदर, सुंदर, सुंदरतम। यहाँ देखिएगा सब में तर है, और जिसमें तर प्रत्यय लगा हो वो उत्तरावस्था होगा, और उत्तरावस्था में यहाँ देखिएगा तर है, कहीं कंफ्यूज की आवश्यकता ही नहीं। उत्तमावस्था में यहाँ तम है और तम लगा है वो आपका उत्तमावस्था हो। लेकिन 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 कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जैसे ये प्रश्न बहुत बार पूछा जाता है, क्योंकि ये इसमें सारे अटक जाते हैं। कैसे? श्रेष्ठतम शब्द में कौन सी अवस्था है? श्रेष्ठतम शब्द में कौन सी अवस्था है?
मूलावस्था, उत्तरावस्था, उत्तमावस्था या इनमें से कोई नहीं? बताइए, एक बार कमेंट कीजिए, सारे मिलकर बता दीजिए आपका कितना सही होता है, देखते हैं। तो मित्रों श्रेष्ठतम शब्द में कौन सी अवस्था है? यहाँ पर इसका सही आंसर ऑप्शन चार होगा। सर इसमें तम लगा है ना, तम लगा है फिर तो उत्तर उत्तरा उत्तमावस्था होना चाहिए। नहीं, श्रेष्ठ का मतलब ही अपने आप में उत्तम होता है, अति उत्तम को श्रेष्ठ कहते हैं। और प्रत्यय के नियमानुसार एक ही स्थिति को अगर प्रकट करने वाले एक से अधिक प्रत्यय लग, लगा दिए जाएं तो उसको अशुद्ध माना जाता है। यहाँ श्रेष्ठ में श्रेय में इष्ट प्रत्यय लगा दिया, श्रेय में इष्ट प्रत्यय लगा दिया, ये श्रेष्ठ हो गया। श्रेष्ठ का मतलब क्या हो गया? सबसे उत्तम हो गया, अति उत्तम हो गया। और इसके मैं तम लगा रहा हूं, फिर प्रत्यय लगा रहा हूं श्रेष्ठतम, और इसका अर्थ भी अति उत्तम होता है। तो दो प्रत्यय लगा के किसी एक ही अर्थ को प्रकट कर रहे हैं तो वो अशुद्ध माने जाते हैं। सीधा सा फंडा ये है। तो कुछ शब्द ऐसे होते हैं, जैसे मैं पहले मैं भी श्रेष्ठतम शब्द को उत्तमावस्था ही मानता था, उत्तमावस्था, लेकिन जब गलत हुआ, देखा, पहचाना, तो मैंने भी इसको सीख लिया कि नहीं भाई ये श्रेष्ठतम नहीं है, श्रेष्ठ ही उत्तमावस्था, उत्तमावस्था होता है, श्रेष्ठ। इसी प्रकार से कोई और नया वर्ड आपके सामने आते हैं तो उसको देख लीजिए, ठीक है। इसी प्रकार से जैसे उत्कृष्टतम शब्द में कौन सी अवस्था है, उत्कृष्ट शब्द में कौन सी अवस्था है, हालांकि ये श्रेष्ठ उत्कृष्टतम एक ही चीज है। तो इसमें दोस्तों इसमें क्या होगा, इसकी तीनों अवस्थाएं संभव हैं, उत्कृष्ट की जो उत्कृष्ट की तीनों, तो इसमें सही आंसर आपका उत्तमावस्था होगा। अब आप कहेंगे सर उत्कृष्ट है, इसमें भी तो इष्ट प्रत्यय लगा है, कोई ज़रूरी नहीं है, इसकी तीनों अवस्थाएं हैं। उत्तमा आपकी जो है उत्कृष्टतम कौन सा हो जाएगा, इसमें उत्तमावस्था हो जाएगा, नन ऑफ these नहीं होगा। क्लियर है? उत्कृष्ट का मतलब होता है श्रेष्ठ, उत्तम, और उत्कृष्टतम लगा दिया इसका मतलब होता है अति उत्तम। उत्कृष्टतम और श्रेष्ठ एक ही शब्द है। उत्कृष्टतम को आप श्रेष्ठ बोल सकते हैं, लेकिन उत्कृष्ट को आप श्रेष्ठ बोले ये ठीक नहीं हुआ। उत्कृष्ट का मतलब होता है मतलब उत्तम, केवल उत्तम, अच्छा, और उत्कृष्टतम का मतलब होता है अति उत्तम। क्लियर है? तो कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनको हम जैसे जैसे हमारे जीवन में आते रहेंगे उसको हम सीखेंगे, रटेंगे तो नहीं। जैसे कुछ और शब्द हैं, ये लाइन मैंने आपको समझा दी होगी, देखिएगा नोट लगा के मैंने लिखा है। प्रत्यय के नियमानुसार एक ही स्थिति को प्रकट करने वाले अगर एक से अधिक प्रत्ययों का प्रयोग किया जाता है तो वो अशुद्ध माना जाता है। जैसे कोई शब्द है आपका श्रेष्ठ, श्रेष्ठ, उत्तम, सबसे उत्तम, उसमें श्रेय प्रत्यय लगा के, श्रेय के धातु के आपके इष्ट प्रत्यय लगा के हम क्या बना दिया, श्रेष्ठ बना दिया। तो ये अशुद्ध, ये तो शुद्ध है, उत्तमावस्था है, लेकिन ये अशुद्ध है, श्रेष्ठतम। कई गाइड में आपको श्रेष्ठतम उत्तमावस्था में मिलेगा, गलत है वो।
वरिष्ठ, ये वरिष्ठ अध्यापक, वरिष्ठ अध्यापक नहीं देखिए, वरिष्ठ का मतलब उनमें जो सबसे उत्तम है, सबसे श्रेष्ठ है। वर वर के आप इष्ट प्रत्यय लगा दिया, वरिष्ठ हो गया, ये उत्तम अवस्था हो गई, लेकिन वरिष्ठतम ये गलत हो जाएगा, अशुद्ध हो जाएगा। क्लियर है? अगला है आपका कनिष्ठ, छोटा होता है कनिष्ठ, और सबसे छोटा होता है ना कनिष्ठ, और कन प्लस इष्ट कनिष्ठ हो गया, लेकिन कनिष्ठतम ये गलत हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से घनिष्ठ, सबसे अच्छा, गहरा, घनिष्ठ, घन जोड़ इष्ट, घनिष्ठ हो गया, उत्तमावस्था ये होगी घनिष्ठ। इष्ट प्रत्यय लगा इन सभी में, इसीलिए मैंने आपको लिखाया था इष्ट, घनिष्ठतम। क्लियर है? पटु लगा हो, पटु लगा हो तो आपको करना है मूलावस्था, पटुतर लगा हो उत्तरावस्था, पटुतम लिखा हो उत्तमावस्था, तीन ही चीजें हैं। बेह मूलावस्था, बेहतर उत्तरावस्था, बेहतम बेहतरीन आपका उत्तमावस्था, तरीन भी मिल सकता है, इष्ट भी मिल सकता है। तो ये आपका यहाँ तक टॉपिक कंप्लीट हो चुका है। कुछ प्रश्न हैं जो एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, इस प्रकृति के प्रश्न होते हैं वो। पहला प्रश्न ये है, सचिन श्रेष्ठ खिलाड़ी, ऐसा प्रश्न आपसे पूछा जाए, श्रेष्ठ इसको अंडरलाइन करके पूछी जाए कि इसकी अवस्था कौन सी है, तो यहाँ सचिन सबसे श्रेष्ठ है, यही इसका आंसर होगा। सचिन अति उत्तम खिलाड़ी है, तो इसका जो सही आंसर है वो आपका क्या होगा, श्रेष्ठ जो है वो आपकी उत्तमावस्था होगी। क्लियर है? अगला प्रश्न है, कश्मीरी सेब में विशेषण है, कश्मीरी सेब में विशेषण है, तो यहाँ पर विशेषण के प्रकार में भी पूछा जा सक, जा सकता है, चार ऑप्शन आपको दे सकता है, तो वहाँ पर आपको सेब की विशेषता बता रहे हैं, कश्मीरी सेब की बात कर रहे हैं, तो वहाँ पर आपको गुणवाचक विशेषण बताना है। क्लियर है? अगर ऑप्शन में भिन्न व्यक्तिवाचक विशेषण आता है तो पर्टिकुलर आपको व्यक्तिवाचक विशेषण ही आंसर करना है, किसी व्यक्ति विशेष की अगर विशेषता को प्रकट करता है। उसका शरीर बहुत मोटा है, ये प्रश्न पूछा जा सकता है विशेषण और विशेष्य और विधेय और विशेष उद्देश्य को लेकर। यहाँ शरीर की विशेषता बताई जा रही है कि बहुत मोटा है, शरीर की विशेषता बता रहा है, और ये विशेषता बता रहा है, इसका मतलब ये विशेष्य है और ये विशेषण है, और विशेष्य के बाद में विशेषण आ रहा है, तो मैंने आपको बताया था बाद में आता है वो आपका विधेयवाचक विशेषण होता है। यह घर मेरा है, इस घर की ओर संकेत कर रहा है, जिसकी ओर संकेत कर रहा है वो इस सर्वनाम के तुरंत बाद लिखा हो तो वहां पर इसको सर्वनाम न मानकर क्या मानेंगे, सार्वनामिक विशेषण मानेंगे। ये इन चार प्रश्नों के प्रकार हो सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत बहुत अच्छा लगा होगा, कुछ चीज़ें दिल से समझ में आई हैं।
तो Like कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब वगैरह कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिएगा। कल चार बजे इस टॉपिक से रिलेटेड जितने एग्जाम इंपॉर्टेंट प्रश्न हो सकते हैं, रीट आरटेट पटवार जितने भी भर्तियों में पूछे गए हैं, सारे के सारे डिस्कस करेंगे। अगर हमारा कोई बिंदु छूट भी जाता है, कुछ प्रश्न छूट भी जाते हैं, कोई नई चीज़ हमें देखने को मिलती मिलेगी तो वो प्रश्नों के माध्यम से हम कवर कर लेंगे। ये आप लोग कवर देख रहे होंगे, हिंदी व्याकरण रचना बोध नौ से बारह, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की किताब है ये, और इसको मैंने आधार बना के इसकी इससे भी बेहतर तरीके से बताया। इसमें कुछ चीज़ें नहीं हैं जिसे इसमें अवस्था ही नहीं दे रखी, मैंने आपको वो भी बताई है। तो ये चीज़ भी आपको ऑथेंटिक चीज़ है, पढ़नी है। इसकी में आप यहाँ पे और अध्ययन कर सकते हैं। हालांकि जो चीज़ें मैंने बताई हैं, शॉर्ट में बताई हैं, वही चीज़ें हैं, आप इनके नोट्स देख के बना सकते हैं। और इसमें आप, मैंने आपको बताया था, इसमें पांच प्रकार बता रखे हैं विशेषण के, तो इसीलिए आपको कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। मैंने जैसे बताया है वैसे ही आपको करना है। और यहाँ पे देखिएगा, ये आप इनके अच्छी प्रकार से नोट्स इनको देख के बना सकते हो और शॉर्ट में आप नोट्स बनाओ तो मेरी तरह बना सकते हो। यहाँ पर विशेषण की रचना बताई है, किस प्रकार से विशेषण बनाए जा सकते हैं, मैंने आपको बताया भी था शॉर्ट में, आप इनको और एक बार बेहतर तरीके से खुद दे सक-, देख सकते हैं। तो सारी चीज़ें मैंने आपको क्लियर की हैं। फिर भी कोई डाउट है किसी भी टॉपिक को लेकर, किसी भी बिंदु को लेकर, तो आप कमेंट करें और वीडियो के अंत में ये ज़रूर करके जाएंगे कि वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद दोस्तों, मिलेंगे कल चार बजे। मुझे दीजिए इजाज़त, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत, टेक केयर, बाय बाय।